Hello friends, welcome to my YouTube channel. Guys, आठ बज चुका है। जो भी बच्चे ऑनलाइन आ गए तो प्लीज़ मैसेज कर दीजिए, जिससे कि हम लोग अपना लाइव टेस्ट स्टार्ट कर सकें। तो आज के इस लाइव टेस्ट में हम लोग I C A R I A R I technician दो हज़ार बाईस की परीक्षा के लिए social science, general science, current affairs के क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें। इससे आने सारी नई वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। एक क्वेश्चन के लिए आपको दो से तीन सेकंड का समय दिया जाएगा। दो से तीन सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। आज के इस वीडियो की पी डी एफ फाइल आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सो गाइस, पहला क्वेश्चन आज का हमारा रहेगा, केंद्र सरकार ने हाल ही में कितने राज्यों में विधानसभा चुनाव से पहले चुनावी ब्रांड की उन्नीसवीं किस्त जारी करने को मंजूरी दे दी है? तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं, देख सकते हैं आप लोग, तीन राज्य, चार राज्य, पांच राज्य या फिर सात राज्य। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, पांच राज्य। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और गोवा में अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। तो पांच राज्य वो कौन कौन से हैं ये आपको ध्यान रखना है, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और गोवा। पहले चरण के चुनावी ब्रांड की बिक्री एक से दस मार्च दो हज़ार अठारह के दौरान हुई थी। ब्रांड की अठारहवीं किस्त की बिक्री एक से दस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को हुई थी। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन है, निम्न में से किसके मुताबिक वर्ष दो हज़ार बाईस में भारत में लगभग एक सौ छब्बीस बाघों की मौत हुई है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण। तो इसके बारे में जान लीजिए आप लोग। मध्य प्रदेश में पाँच सौ छब्बीस बाघों का घर था, यहाँ सबसे अधिक बयालीस बाघों की मौत हुई है। इसके बाद महाराष्ट्र में जहाँ तीन सौ बाघ थे, यहाँ छब्बीस बाघों ने अपनी जान से हाथ धोया। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एन टी सी ए के मुताबिक भारत में दो हज़ार इक्कीस में कुल एक सौ छब्बीस बाघों की मौत हुई, जो एक दशक में सबसे ज्यादा है। इस साल उनतीस दिसंबर तक एन टी सी ए के आंकड़ों के मुताबिक मरने वाले एक सौ छब्बीस बाघों में से सात साठ संरक्षित क्षेत्रों के बाद शिकारियों, दुर्घटनाओं और मानव पशु संघर्ष के शिकार हुए हैं। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है गाइस, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में राष्ट्रीय ब्लॉकचेन परियोजना के तहत किस आई I T संस्थान में ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री लॉन्च की है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलिएगा। सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, आई I T Kanpur. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आई I T Kanpur के चौवनवें दीक्षांत समारोह में ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री का शुभारंभ किया, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेगा। सो गाइस चौथा क्वेश्चन है, इनमें से किस देश ने हाल ही में विश्व का पहला डुअल मोड वाहन पेश किया है? इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, जापान, चीन। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बारे में जान लेते हैं जापान के बारे में। दुनिया का पहला डी एम वी जापान ने शुरू किया है। डुअल मोड व्हीकल सड़क और रेल दोनों पर चलेगी, स्पीड सौ किलोमीटर प्रति घंटा। जापान ने शनिवार को सार्वजनिक इस्तेमाल के के लिए दुनिया का पहला डबल मोड वाहन या डी एम वी सर्विस शुरू की है। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश ने हाल ही में विश्व की सबसे लंबी मेट्रो लाइन शुरू की है? जापान, चीन, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, चीन। इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को चीन के शंघाई प्रांत में दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन खोली गई। इस उद्घाटन के साथ शंघाई ने दुनिया भर में सबसे बड़े मेट्रो नेटवर्क वाले शहर के रूप में अपनी रैंक बरकरार रखी है। इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से किस देश द्वारा वैश्विक रोबोटिक्स हब बनाने के लिए पंचवर्षीय योजना शुरू की है? अमेरिका, भारत, चीन, जापान। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, चीन। चीन ने वर्ष दो हज़ार पच्चीस तक वैश्विक रोबोटिक्स इनोवेशन हब बनने के अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए पांच साल के रोड मैप की घोषणा की है। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस, अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसने हाल ही में Bina M P Panki U P multi product pipeline परियोजना का उद्घाटन किया है? राजनाथ सिंह, योगी आदित्यनाथ, नरेंद्र मोदी, हरदीप सिंह पुरी। सभी लोग आंसर बताते हुए चलिएगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंद्रह सौ चौबीस करोड़ रुपए, बारह सौ सत्ताईस करोड़ रुपए यू पी में और एम पी में दो सौ सत्तानवे करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ Panki Kanpur U P multi product pipeline परियोजना प्रतिवर्ष पैंतालीस मिलियन मैट्रिक टन की क्षमता में तीन सौ छप्पन किलोमीटर लंबी बीना रिफाइनरी मध्य प्रदेश में इस प्रोजेक्ट को इन्होंने अंजाम दिया है। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है गाइस, निम्न में से कितनी भाषाओं में साहित्य अकादमी पुरस्कार की घोषणा की गई? बीस, बाईस, अठारह, दस। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बाईस। साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस के लिए बाईस भारतीय भाषाओं में पुरस्कार घोषित किए गए हैं। नवा क्वेश्चन गाइस, हाल ही में you nineteen Asia cup खिताब किस देश ने जीता है? श्रीलंका, भारत, बांग्लादेश, सभी। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, भारत। डिफेंडिंग चैंपियनशिप भारत ने श्रीलंका को नौ विकेट से हराकर अंडर नाइनटीन एशिया कप का खिताब जीत लिया है। श्रीलंका ने वर्षा बाधित खिताबी मुकाबले में अड़तीस ओवरों में नौ विकेट पर एक सौ छह रन का स्कोर बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा गाइस, हाल ही में किसने भारतीय तटरक्षक बल के चौबीसवें प्रमुख के रूप में पदभार संभाला है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, V S Pathania. V S Pathania appointment Indian coast guard chief महानिदेशक वीरेंद्र सिंह पठानिया ने भारतीय तटरक्षक बल के चौबीसवें प्रमुख के रूप में पदभार ग्रहण किया। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। ग्यारहवां क्वेश्चन देखेगा, दी पॉपुलेशन बम नामक पुस्तक किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? तो ये प्रकाशित हुई थी उन्नीस सौ अड़सठ में। तो डी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। The population बम के लेखक पॉल आर एहरलिच। तो आपको ध्यान में रखना है, अगर क्वेश्चन में पूछा जाए पेपर में पेपर में अगर क्वेश्चन पूछा जाए the population बम के लेखक कौन है, तो the population बम के लेखक हैं पॉल आर एहरलिच, ये आपको ध्यान में रखना है। उन्नीस सौ अड़सठ में एहरलिच की प्रकाशित पुस्तक में जनसंख्या के तीव्र प्रसार की बात कही थी। इसे उन्होंने अपनी पत्नी के साथ लिखा था। इसमें उन्नीस सौ सत्तर तथा उन्नीस सौ अस्सी के दशक में अकाल की संभावना व्यक्त की गई थी। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखेगा। क्वेश्चन है गाइस, उन्नीस सौ बानवे के पृथ्वी सम्मेलन में लगभग कितने देशों के राष्ट्राध्यक्ष शामिल हुए थे? पचहत्तर, नब्बे, एक सौ आठ, सत्तावन। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, एक सौ आठ। पर्यावरण एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन पृथ्वी सम्मेलन के नाम से जाना जाता है। पृथ्वी सम्मेलन ब्राजील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में तीन जून उन्नीस सौ बानवे से चौदह जून उन्नीस सौ बानवे तक चला, जिसमें एक सौ बयासी देशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखेगा, क्लब ऑफ रोम ने किस वर्ष संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग का प्रस्ताव रखा?
ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ अड़सठ। क्लब ऑफ रोम में वर्तमान और पूर्व राज्य प्रमुख, संयुक्त राष्ट्र प्रशासक, उच्च स्तर के राजनेता और सरकारी अधिकारी, राजनयिक, वैज्ञानिक, अर्थशास्त्री शामिल हैं और दुनिया भर के व्यापारिक नेता। इसने उन्नीस सौ बहत्तर में क्लब ऑफ रोम के लिए पहली रिपोर्ट के साथ the limits to growth में काफी लोगों का ध्यान आकर्षित किया। एक जुलाई दो हज़ार आठ से संगठन स्विट्जरलैंड में विटरथुर पर आधारित है। इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन, सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में फ्रांस की राजगद्दी पर कौन आसीन हुआ? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, लुई सोलवा। लुई सोलवा, इसका शासनकाल था सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ तिरानवे। लुई पंद्रहवें का पौत्र था। उसके बाद फ्रांस का राजा बना और उसका जन्म सत्रह सौ चौवन में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है। लुई का यह दुर्भाग्य था कि अपने पूर्वजों के कार्यों का भुगतान उसने अपने प्राणों की बलि देकर किया। चौदहवें और पंद्रहवें लुई का स्वेच्छाचारी शासन, बिगड़ती आर्थिक दशा, सामंतों के अत्याचार और हर प्रकार की असमानता से पीड़ित जनता ने सत्रह सौ नवासी में क्रांति का झंडा खड़ा कर दिया। लुई की दयापूर्ण नीति के कारण भी परिस्थितियां बिगड़ती गईं। वर्षिया पर जनता ने आक्रमण किया और एक संविधान को संचालित किया। लुई को ट्यूलरी के राजमहल में बंदी कर लिया गया। लुई को वहां से भगाने का प्रयत्न असफल रहा। उस पर यह भी दोष लगाया गया कि अपनी सत्ता पुनः स्थापित करने के लिए वह दूसरे राजाओं से चोरी चोरी सहायता की याचना करता था रहा है। देशद्रोह के आरोप में उसे इक्कीस जनवरी सत्रह सौ तिरानवे को अड़तीस वर्ष की आयु में प्राणदंड दे दिया गया। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी तो जानकारी मिल जाती है, काफी कुछ जानकारी आप लोगों को मिल जाती है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है गाइस, सीधी राज्य को अदा किए जाने वाले कर को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं टाइल। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। टाइल सीधे राज्य को अदा किया जाने वाला कर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइथ का अर्थ क्या होता है गाइस? टाइथ का अर्थ होता है ऑप्शन सी, धार्मिक कर। तो चलिए इसके बारे में कुछ जान लेते हैं, आखिरकार टाइथ होता क्या है। चर्च द्वारा वसूल किया जाने वाला कर, यह कर कृषि उपज के दसवें हिस्से के बराबर होता था। टाइल सीधे राज्य को अदा किए जाने वाला कर है। अगला क्वेश्चन, तो क्वेश्चन है, फ्रांसीसी क्रांति कब शुरू हुई थी? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए परीक्षा की दृष्टि से। फ्रांसीसी क्रांति चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी ईस्वी को शुरू हुई थी। तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
फ्रांसीसी क्रांति फ्रेंच रिवॉल्यूशन सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ निन्यानवे फ्रांस के इतिहास की राजनैतिक और सामाजिक उथल पुथल एवं आमूल परिवर्तन की अवधि थी, जो सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ निन्यानवे तक चली। बाद में नेपोलियन बोनापार्ट ने फ्रांसीसी साम्राज्य के विस्तार द्वारा कुछ अंश तक इस क्रांति को आगे बढ़ाया। क्रांति के फलस्वरूप राजा की गद्दी से हटा दिया गया, एक गणतंत्र की स्थापना हुई, खूनी संघर्षों का दौर चला और अनंत नेपोलियन की तानाशाही स्थापित हुई, जिसमें इस क्रांति के अनेकों मूल्यों का पश्चिमी यूरोप से यूरोप में तथा उसके बाहर प्रसार हुआ। इस क्रांति ने आधुनिक इतिहास की दिशा बदल दी। इसमें विश्व भर में पूर्ण राजतंत्र का ह्रास होना शुरू हुआ, नए गणतंत्र एवं उदार प्रजातंत्र बने। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है गाइस, चर्च के विशेष कार्यों को करने वाले व्यक्तियों के समूह को क्या कहा जाता है? तो चर्च के विशेष कार्यों को करने वाले व्यक्तियों को पादरी वर्ग कहते हैं। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चर्च के विशेष कार्यों को करने वाले को व्यक्तियों को पादरी वर्ग कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, फ्रांसीसी क्रांति किस शहर में इसकी शुरुआत हुई थी? ब्रिटेन, रोम, पेरिस, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसकी शुरुआत जो है पेरिस से हुई थी। प्रथम चरण सत्रह सौ नवासी सत्रह सौ बानवे, इस चरण में पेरिस की भीड़ ने बास्तिल के किले पर नियंत्रण स्थापित किया। इस तरह क्रांति की शुरुआत हुई। अगला क्वेश्चन, मार्सिले क्या है? तो मार्सिले क्या है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। तो मार्सिले फ्रांस का राष्ट्रीय गीत है। तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मसले फ्रांस का एक शहर है जिसे जहां जिसे पर मैथिली ने अठारह सौ इक्कीस में यंग इटली की स्थापना की थी। नेपोलियन बोनापार्ट कौन था? तो नेपोलियन बोनापार्ट ये फ्रांस का सम्राट था। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेपोलियन बोनापार्ट पंद्रह अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर पांच मई अठारह सौ इक्कीस जन्म, नाम इसका था नेपोलियानी दी बोनापार्ट। फ्रांस की क्रांति में सेनापति ग्यारह नवंबर सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह मई अठारह सौ चार तक प्रथम काउंसल के रूप में शासक और अठारह मई अठारह सौ चार से छह अप्रैल अठारह सौ चौदह तक नेपोलियन के नाम से सम्राट रहा। इतिहास में नेपोलियन विश्व के सबसे महान सेनापतियों में गिना जाता है। इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। देखिए, हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट भी बता रहा हूं, इसलिए बता रहा हूं कि आप लोगों के आपके माइंड में हर एक क्वेश्चन अच्छे से सेट हो जाए और जो क्वेश्चन है उसके बारे में आपको अच्छे से पता हो जाए। मैं आपको पीडीएफ भी दूंगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का, ज्वाइन कर लीजिए, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। क्वेश्चन है, आतंक का राज किसने स्थापित किया? मैं आप लोगों को पर डे एक वीडियो देता हूं, लेकिन वीडियो ऐसा देता हूं आप लोगों को पसंद आए। आतंक का राज किसने स्थापित किया? तो आतंक का राज रोबेस्पियर ने स्थापित किया। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
जब जैकबियों ने पेरिस की भीड़ और कम्यून की सहायता से कन्वेंशन पर आक्रमण कर सत्ता पर अधिकार किया और जीरोदस्ती को गिरफ्तार कर आतंक के राज की स्थापना की। अगला क्वेश्चन देखिएगा, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? जनवरी उन्नीस सौ तेरह, जनवरी उन्नीस सौ चौदह, जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह, जनवरी उन्नीस सौ सोलह। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह। चलिए इसके बारे में जान लीजिए आप लोग। अठारह सौ तिरानवे से लेकर उन्नीस सौ चौदह तक महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका में रहे और नागरिक अधिकारों के लिए सत्याग्रह करते रहे। उन्नीस सौ पंद्रह में वह वह भारत लौटे। इसके बाद भारत की आज़ादी का जो आंदोलन उन्होंने चलाया उसी ने हमें अंग्रेजों से आज़ाद कराया। अगला क्वेश्चन, मुंबई में खिलाफत समिति का गठन कब किया गया था? तो मुंबई में खिलाफत समिति का गठन कब किया गया था? वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। खिलाफत आंदोलन मार्च उन्नीस सौ उन्नीस, जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस, मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में मुंबई में एक खिलाफत समिति का गठन किया गया था। मोहम्मद अली और शौकत अली बंधुओं के साथ साथ उनके मुस्लिम नेताओं ने इस मुद्दे पर संयुक्त जन कार्यवाही की संभावना तलाशने के लिए महात्मा गांधी के साथ चर्चा शुरू कर दी। सितंबर उन्नीस सौ बीस में कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में महात्मा गांधी ने इसमें भाग लिया। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है, काफी जानकारी आप लोगों को प्राप्त हो जाती है। पच्चीसवां क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध के परिणाम स्वरूप निम्नलिखित में से कौन सा बदलाव हुआ? सभी लोग आंसर बताते हुए चलिएगा। उपरोक्त सभी। रक्षा व्यय में वृद्धि हुई, कीमतों में वृद्धि हुई, सीमा शुल्क में वृद्धि एवं आयकर शुरू हुआ। तारीख अट्ठाईस जुलाई, जो आपका ये प्रथम विश्व युद्ध हुआ था ये हुआ था अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ चौदह से लेकर ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ अठारह तक। स्थान यूरोप, अफ्रीका और मध्य पूर्व, आंशिक रूप में चीन और प्रशांत द्वीप समूह। परिणाम गठबंधन सेना की विजय, जर्मनी, रूसी, ओटोमनी और ऑस्ट्रेलिया हंगरी साम्राज्य का अंत, यूरोप तथा मध्य पूर्व में नए देशों की स्थापना, जर्मन उपनिवेशों में अन्य शक्तियों द्वारा कब्जा, लीग ऑफ नेशन की स्थापना। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है प्रथम विश्व युद्ध के बारे में। देखिए गाइस, ICAR technician की फॉर्म भरने की जो डेट है वो बढ़ा दी गई है और हो सकता है कि एग्जाम डेट भी बढ़ा दी जाए। तो तैयारी आप लोग करते रहिए। अगर एग्जाम डेट बढ़ जाती है तो आपको तैयारी करने का एक और अच्छा सुनहरा मौका मिलेगा। तो फिलहाल आप तैयारी करते रहिए। क्वेश्चन है गाइस, चौरी चौरा किस राज्य में स्थित है? चौरी चौरा जो है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, ये आपको ध्यान में रखना है।
आखिरकार चौरी चौरा है क्या, इसके बारे में जान लीजिए आप लोग। चौरी चौरा कांड चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को ब्रिटिश भारत में संयुक्त राज्य के गोरखपुर जिले के चौरी चौरा में हुई थी, जब असहयोग आंदोलन में भाग लेने वाले प्रदर्शनकारियों का एक बड़ा समूह पुलिस के साथ भिड़ गया था। जवाबी कार्रवाई में प्रदर्शनकारियों ने हमला किया और एक पुलिस स्टेशन में आग लगा दी, जिसमें उनके सभी कब्जेदारी मारे गए। इस घटना के कारण तीन नागरिकों और बाईस पुलिसकर्मियों की मृत्यु हुई थी। महात्मा गांधी, जो हिंसा के घोर विरोधी थे, ने इस घटना के प्रत्यक्ष परिणाम के रूप में बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को राष्ट्रीय स्तर पर असहयोग आंदोलन को रोक दिया था। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है चौरी चौरा। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है गाइस, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया गया था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सविनय अवज्ञा आंदोलन वर्ष उन्नीस सौ तीस में शुरू किया गया था। इस आंदोलन की शुरुआत गांधी जी के दांडी मार्च यात्रा से हुई थी। गांधी जी तथा साबरमती आश्रम के अठहत्तर अन्य सदस्यों ने बारह मार्च उन्नीस सौ तीस से अहमदाबाद से दो सौ इक्कीस सॉरी दो सौ इकतालीस मील के दूरी पर स्थित एक गांव के लिए यात्रा प्रारंभ कर दी। यात्रा प्रारंभ होने के बाद यह छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को दांडी पहुंच गए थे। वहां पहुंचने के बाद उन्होंने नमक कानून को तोड़ा। अगला क्वेश्चन अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, उनतीस दिसंबर अठारह सॉरी उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव स्वीकार किया गया? नागपुर, कानपुर, लाहौर, दिल्ली। सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, लाहौर। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन तत्कालीन पंजाब प्रांत की राजधानी लाहौर में हुआ। इस ऐतिहासिक अधिवेशन में कांग्रेस के पूर्ण स्वराज का घोषणा पत्र तैयार किया गया। पूर्ण स्वराज को कांग्रेस का मुख्य लक्ष्य घोषित किया। जवाहरलाल नेहरू इस अधिवेशन के अध्यक्ष चुने गए। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। चलिए बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। उनतीसवां क्वेश्चन है गाइस, प्रांतीय एवं केंद्रीय विधान परिषदों में अनुसूचित जातियों के आरक्षण संबंधी पूना समझौता ये कब हुआ? वर्ष उन्नीस सौ तीस, वर्ष उन्नीस सौ बत्तीस, वर्ष उन्नीस सौ छत्तीस, वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, वर्ष उन्नीस सौ बत्तीस। पूना एक्ट अथवा पूना समझौता भीमराव अंबेडकर एवं महात्मा गांधी के मध्य पुणे की यरवदा सेंट्रल जेल में चौबीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को हुआ। अंग्रेज सरकार ने इस समझौते को सांप्रदायिक अधिनिर्णय कम्युनल अवार्ड में संशोधन के रूप में अनुमति प्रदान की। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी के भारत आने पर उनका पहला सत्याग्रह आंदोलन कौन सा था? खेड़ा आंदोलन, बारदौली आंदोलन, चंपारण आंदोलन, व्यक्तिगत सत्याग्रह।
सो गाइस सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, चंपारण आंदोलन। चंपारण चंपारण का किसान आंदोलन अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह में हुआ। गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह और अहिंसा के अपने आजमाए हुए अस्त्र का भारत में पहला प्रयोग चंपारण की धरती पर ही किया था। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है जो उन्होंने गांधी जी ने आंदोलन किया था भारत आने से पहले, उनका पहला जो सत्याग्रह था। इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन गाइस क्वेश्चन है, लॉर्ड इरविन ने भारत के लिए डोमिनियन स्टेट्स का ऐलान कब किया? ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में। ओके, तो इसके बारे में जान लीजिए, इस क्वेश्चन के बारे में। इतिहास के पन्नों में पांच मार्च का दिन बेहद महत्वपूर्ण है। उन्नीस सौ इकतीस में इसी दिन बापू और तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन के बीच एक अहम समझौता हुआ, जिसे इरविन पैक्ट कहा जाता है। साल उन्नीस सौ उनतीस में वायसराय लॉर्ड इरविन ने भारत को डोमिनियन स्टेटस देने की घोषणा की थी। हालांकि ये क्या होगा इसके बारे में कोई ठोस रूपरेखा नहीं बनी थी। Next question, England emigration act कब पारित हुआ? ये पारित हुआ था अठारह सौ उनसठ में। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अठारह सौ उनसठ का इंग्लैंड इमिग्रेशन एक्ट। फ्रांस कब गणतंत्र बना, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। फ्रांस जो है कब गणतंत्र बना था? तो फ्रांस इक्कीस सितंबर सत्रह सौ बानवे में गणतंत्र बना था। सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सितंबर सत्रह सौ बानवे में प्रथम फ्रेंच गणतंत्र उद्घोषित हुआ और इक्कीस जनवरी सत्रह सौ तिरानवे को लुई सोलहवें को फांसी दे दी गई। बाहरी राज्यों के हस्तक्षेप के कारण फ्रांस को युद्ध संलग्न होना पड़ा। अंत में सत्ता नेपोलियन के हाथ में आई, जिसने कुछ समय बाद अठारह सौ चार में अपने को फ्रांस का सम्राट घोषित किया। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन, बोरलॉग पुरस्कार किसमें महत्वपूर्ण योगदान के लिए वैज्ञानिकों को प्रदान किए जाते हैं? डी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कृषि के लिए, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बोरलॉग अवार्ड कृषि और पर्यावरण के क्षेत्र में उनके अनुसंधान और योगदान के लिए उत्कृष्ट भारतीय वैज्ञानिकों के लिए एक पुरस्कार मानता है। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन एक और बन जाता है कि बोरलॉग जो पुरस्कार होता है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है। अगर इसमें पर्यावरण होता तो पर्यावरण भी आंसर हो जाता। तो देखिए बोरलॉग जो पुरस्कार है ये अवार्ड कृषि और पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाता है। तो यहाँ से आपको इतनी जानकारी तो पहले मिल जाती है। यह पुरस्कार उन्नीस सौ बहत्तर में बनाया गया ये और नोबेल विजेता नॉर्मन ई बोरलॉग के सम्मान में नामित किया गया था। इस पुरस्कार की जो शुरुआत हुई थी वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में इसे बनाया गया था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। भारत के अड़तालीसवीं मुख्य न्यायाधीश कौन है?
तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, एन वी रमना। भारत गणराज्य में अब तक अड़तालीस वर्तमान मुख्य न्यायाधीश सहित न्यायाधीशों ने मुख्य न्यायाधीश के रूप में सेवा की। न्यायमूर्ति श्री एच जे कानिया भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। तो न्यायमूर्ति जो हैं श्री एच जे कानिया, ये भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश हैं, ये आपको ध्यान रखना। और वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश हैं न्यायमूर्ति श्री एन वी रमन, ये आपको ध्यान रखना है। ओके, जी एस टी परिषद की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, केंद्रीय वित्त मंत्री। इसके बारे में जान लीजिए आप लोग। वस्तु एवं सेवा कर, वस्तु एवं सेवा कर परिषद द्वारा संचालित है। भारत के वित्त मंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। जी एस टी के तहत वस्तुओं और सेवाओं को निम्न दरों पर लगाया जाता है: जीरो प्रतिशत, पांच प्रतिशत, बारह प्रतिशत और अठारह प्रतिशत। मोटे कीमती और अर्ध कीमती पत्थरों पर जीरो पॉइंट पच्चीस प्रतिशत की एक विशेष दर तथा सोने पर तीन प्रतिशत की दर है। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन, ढिमसा किस भारतीय राज्य का आदिवासी नृत्य है? ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। ढिमसा आंध्र प्रदेश का एक आदिवासी नृत्य है। यह मुख्य रूप से पोरजा जनजाति द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन, गरीबी हटाओ नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, पांचवी पंचवर्षीय योजना में। गरीबी हटाओ देश बचाओ का नारा उन्नीस सौ इकहत्तर के आम चुनाव में इंदिरा गांधी ने दिया था। बाद में उनके बेटे राजीव गांधी ने भी इस नारे का उपयोग किया। इस नारे का प्रयोग पांचवी पंचवर्षीय योजना में किया गया था। हमारे देश में पंचम पंचवर्षीय योजना में निर्धनता उन्मूलन को योजना के प्रमुख उद्देश्य के रूप में स्वीकार किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस, अटल भूजल योजना का उद्देश्य भारत डैश राज्यों में भूजल प्रबंधन में सुधार करना है। सभी लोग आंसर बताते हुए चलिएगा। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सात। इस योजना का उद्देश्य सात में भूजल प्रबंधन में सुधार करना है। गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। लगभग अठहत्तर जिलों, आठ हजार तीन सौ पचास ग्राम पंचायतों को प्रभावित करते हुए सामुदायिक भागीदारी के माध्यम से भूजल प्रबंधन में सुधार के लिए प्राथमिकता वाले राज्य हैं। योजना की अवधि दो हज़ार बीस से दो हज़ार पच्चीस तक है। सो गाइस, आज का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन रहेगा, किस दिग्गज को दो हज़ार अठारह का दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के लिए चुना गया है? दो हज़ार अठारह की बात करें तो अमिताभ बच्चन और दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो रजनीकांत।
भारतीय सिनेमा और दक्षिण भारतीय फिल्मों के दिग्गज अभिनेता रजनीकांत को इक्यानवे इक्यावनवे दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने गुरुवार को इसका ऐलान किया। उन्होंने एक ट्वीट के जरिए इसकी जानकारी दी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर पहले आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें। इससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। आज की इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वीडियो एक लाता हूं, लेकिन वीडियो ऐसा लाता हूं कि एक एक क्वेश्चन आपके माइंड में सेट हो जाए और उस क्वेश्चन से रिलेटेड मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट इसलिए बताता हूं कि उस क्वेश्चन के बारे में आप लोग अच्छे से जान लें, पढ़ लें। पीडीएफ इसलिए देता हूं ताकि आप लोग हर एक क्वेश्चन अच्छे से पढ़ें और उसके बारे में अच्छे से जान लें। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आप ICAR technician की तैयारी कर रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।